आठ चार सौ चार सौ चार सौ, ये है Doubtnut का व्हाट्सअप नंबर, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैथ हो, बायोलॉजी हो, अब आपको हर सवाल का सॉल्यूशन मिलेगा Doubtnut App पर। बस आपको आपके फ़ोन में Doubtnut का व्हाट्सअप नंबर 8400400400 को सेव कर लेना है। बस फिर आपका जो भी सवाल होगा आपको उसको फ़ोटो खींच लेना है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। For class six to twelve IIT-JEE main advance NEET CBSE board और सभी स्टेट के बच्चों के लिए है ये। तो देर किस बात की, तो अभी जाइए 8400400400 पर और सभी Doubt clear कीजिए। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास 8 सब्जेक्ट hindi के ardhvarshik parkisha मॉडल paper को। तो यहाँ हम आपके लिए ardhvarshik parkisha से रिलेटेड मॉडल paper आए लेकर आए हैं, जिसमें आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं आपके बेस्ड ardhvarshik parkisha से रिलेटेड। तो आप इस मॉडल paper को करिए और अपना आकलन भी करिए। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट से। सबसे पहले आपको मिलेंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का रहेगा। तो यहाँ हम आपको आंसर बताते हुए जा रहे हैं, आप इन आंसर्स को हाइड करके भी अपना आंकलन कर सकते हैं। चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, तंद्रालस शब्द का अर्थ है। तो यहाँ ऑप्शंस मिलेंगे आपको चार, जिसमें से एक आंसर देना है आपको। ऑप्शंस है अलसाया हुआ, नींद से जगा हुआ, उन्माद से ग्रस्त, नींद से अलसाया हुआ। तो यहाँ तंद्रालस का अर्थ होता है नींद से अलसाया हुआ। सेकंड क्वेश्चन है, सभी के लिए स्वास्थ्यवर्धक ऋतु होती है। स्वास्थ्यवर्धक जो ऋतु है वो कौन सी होती है? बसंत, हेमंत, ग्रीष्म, बरसात। सबसे अच्छी जो ऋतु होती है स्वास्थ्यवर्धक जिसे कहा जाता है वो होती है बसंत ऋतु। थर्ड क्वेश्चन है, लेखक बदलू को कहा करता था। लेखक जो है वो बदलू काका को क्या कहकर बुलाता था? तो मैंने आपको आंसर भी बता दिया है। लेखक जो बदलू है उसे क्या कहकर बुलाता था? बदलू काका। ऑप्शन से को करेक्ट करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन है, मन मोह लेना मुहावरे का अर्थ है आकर्षित करना, अपना बना लेना, अपनत्व स्थापित कर लेना, सोच बदल देना। तो यहाँ आंसर होगा आकर्षित करना। ऑप्शन ए को करेक्ट करेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन है, लेखक को बस लग रही थी। जो बस की यात्रा है चैप्टर से लिया गया है क्वेश्चन। तो कैसी लग रही थी लेखक को बस? दयनीय, खराब, जर्जर, टूटी फूटी। दयनीय। लेखक को कैसी लग रही थी बस? दयनीय अवस्था में।
नेक्स्ट सिक्स्थ क्वेश्चन है, निमित्त शब्द का अर्थ है निर्मित के लिए कारण अभिप्राय। निमित्त उसके निमित्त उसके कारण, ठीक है। तो यहाँ निमित्त का क्या अर्थ होता है? कारण। ऑप्शन से को करेक्ट करेंगे। सेवेंथ क्वेश्चन है, दीवाने शब्द प्रयुक्त हुआ है मस्तानों के लिए, देश प्रेमियों के लिए, देश के वीरों के लिए, साहसी व्यक्तियों के लिए। तो दीवाने शब्द प्रयुक्त हुआ है देश के वीरों के लिए। ऑप्शन है को करेक्ट करेंगे। एट्थ क्वेश्चन है, मानव सभ्यता के विकास में अनूठी भूमिका निभाई है टेलीफोन ने, एसएमएस ने, पत्रों ने, वायरलेस ने, पत्रों ने। तो यहाँ ऑप्शन ए को करेक्ट करेंगे। नाइन्थ क्वेश्चन है, धरोहर शब्द का अर्थ है अमानत, खोज, अनूठी, लाभ। उसकी धरोहर यानी उसकी अमानत, बोलते हैं ना कि उसकी धरोहर को संभाल के रखना, अर्थात उसकी अमानत को संभाल के रखना, जो उसकी यादें हैं उसे संभाल कर रखना। तो यहाँ ऑप्शन आ जाएगा ऑप्शन ए अमानत। टेंथ क्वेश्चन है, फलना फूलना का अर्थ है आगे बढ़ना, खुश होना, उन्नति करना, मौज करना। तो जब हमें कोई आशीर्वाद मिलता है फलने फूलने का, फलो फूलो, अर्थात उन्नति करना, इसका क्या अर्थ होता है? उन्नति करना। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट इलेवेंथ क्वेश्चन है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यहाँ आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है इलेवेंथ क्वेश्चन से। तो यहाँ इलेवेंथ क्वेश्चन है, आजकल ईमानदारी से काम करने वाले को रिक्त स्थान समझा जाता है। यहाँ आपको दो ऑप्शन दिए जाएंगे, मूर्ख, मंद बुद्धि। तो आजकल जो ईमानदारी से काम करता है उसको क्या समझा जाता है? मूर्ख समझा जाता है। तो यहाँ लिख देंगे मूर्ख। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, नहीं यह सबसे कठिन समय नहीं, अभी भी दबा है ब्लैंक की चोंच में तिनका। तो यहाँ चिड़िया या कबूतर, ये कौन से पार्ट से लिया गया है? नन्ही चिड़िया। तो यहाँ जो चिड़िया है ये ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन है, रिक्त स्थान के पास देश देश दुनिया से बड़ी संख्या में पत्र पहुंचते थे, गांधी जी, नेहरू जी। तो यहाँ आ जाएगा गांधी जी। गांधी जी के पास देश दुनिया से बड़ी संख्या में पत्र पहुंचते थे। फोर्टीन क्वेश्चन है, आई बनकर उल्लास अभी ब्लैंक बनकर वह चले अभी। तो यहाँ आएगा आंसू या पानी में से आंसू। आई बनकर उल्लास अभी, आंसू बनकर बह चले अभी। फिफ्टीन क्वेश्चन है, बस को देखा तो ब्लैंक उमड़ पड़ी। क्या उमड़ पड़ी? श्रद्धा, भक्ति, श्रद्धा। बस को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी। सिक्सटीन क्वेश्चन है, पुष्प पुष्प से तंद्रालस ब्लैंक खींच लूंगा मैं, लालसा या अच्छा। तो यहाँ होगा लालसा।
पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूँगा मैं। सेवनटीन क्वेश्चन है, बदलू मनीहार का चूड़िया बनाना क्या था? पेश, क्या पेशा था? तो यहाँ रिक्त स्थान में आ जाएगा पैतृक पैतृक पेशा था। एटीन क्वेश्चन है, पंडित नेहरू अपनी पुत्री ब्लैंक को फोन करते यदि उस समय आज जैसे संचार के साधन होते। तो यहाँ रिक्त स्थान में लिखेंगे, पंडित नेहरू की पुत्री थी इंदिरा गांधी, तो यहाँ इंदिरा गांधी लिख देंगे। नाइनटीन क्वेश्चन है, कैसे कहूँ कि दुनिया में सच्चाई और रिक्त स्थान लुप्त हो गई है? ईमानदारी, यहाँ जगह रिक्त स्थान में ईमानदारी। कैसे कहूँ कि दुनिया में सच्चाई और ईमानदारी लुप्त हो गई है, क्योंकि अभी भी बहुत लोगों में संख्या कम है पर लोगों में अभी भी सच्चाई और ईमानदारी व्याप्त है। ट्वेंटी क्वेश्चन है, गोता लगाना का अर्थ रिक्त स्थान लगाना है, डुबकी या तैरना। गोता लगाना अर्थात डुबकी लगाना, तो यहाँ डुबकी आ जाएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी वन से ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन जो है वो है, निम्नलिखित पुनरावृत्त शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। फर्स्ट है बातों बातों में, तो यहाँ वाक्य में प्रयोग होगा, उसने बातों बातों में अपना अपराध स्वीकार कर लिया। सेकंड है रह रहकर, तो यहाँ क्वेश्चन जो बनेगा वाक्य वो बनेगा, आज प्रातः से रह रहकर वर्षा हो रही है, प्रातः काल से रह रहकर वर्षा हो रही है। नेक्स्ट थर्ड है लाल लाल, आज आसमान का रंग लाल लाल हो रहा है। फोर्थ है सुबह सुबह, वाक्य में प्रयोग होगा मैं प्रतिदिन सुबह सुबह घूमने जाता हूँ। और ट्वेंटी फिफ्थ हो जाएगा घड़ी घड़ी, वह राजू की घड़ी घड़ी की खबर रखता है। अब है लघुरात लघुत्तरात्मक क्वेश्चंस, प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, कवि पुष्पों की तंद्रा और आलस से दूर हटाने के लिए क्या करना चाहता है? तो यहाँ आंसर लिखेंगे, कवि किशोरों रूपी पुष्पों की तंद्रा और आलस से दूर हटाने के लिए अपनी स्वप्न भरे कोमल हाथ उन पर फेरना चाहता है और उन्हें एक मनोहर प्रभात का संदेश देना चाहता है। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, लाख की वस्तु का निर्माण भारत के किन किन राज्यों में होता है? लाख से चूड़ियों के अतिरिक्त और क्या क्या चीज़ें बनती हैं ज्ञात कीजिए। तो यहाँ आंसर लिखेंगे, लाख की वस्तु का निर्माण भारत के विभिन्न राज्यों कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, गुजरात, Rajasthan आदि में प्रमुख रूप से होता है। लाख से चूड़ियों के अतिरिक्त खिलौने, चप, चपड़ी, मूर्तियाँ आदि बनाई जाती हैं।
ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, सारी बस ही इंजन है और हम इंजन में बैठे हैं, लेखक को ऐसा क्यों लगा? तो आंसर लिखेंगे, लेखक को ऐसा इसलिए लगा क्योंकि जब बस को स्टार्ट किया गया तो वह ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करके हिलने लगी। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है, दीवानों की हस्ती कविता में ऐसी कौन सी बात है जो आपको सबसे अच्छी लगी? तो आंसर लिखेंगे, कविता में हमें सबसे अच्छी बात दीवानों की मस्ती लगी। सुख दुख सब सहते हुए वे मस्त रहते हुए दूसरों पर अपना प्यार लुटाते हैं, साथ ही जान हथेली पर रखकर देश की रक्षा कर आज़ाद करवाना चाहते हैं। और थर्टी क्वेश्चन है, पिन कोड भी संख्याओं में लिखा हुआ एक पता है, कैसे? तो यहाँ आंसर लिखेंगे, पिन कोड की संख्या एक तरह का पता होती है, यह छह अंकों की होती है, इसका प्रत्येक अंक अपने आप में महत्वपूर्ण होता है। इसका पहला अंक राज्य को, अगले दो अंक उस क्षेत्र को, अंतिम तीन अंक संबंधित डाकघर के सूचक होते हैं। संबंधित डाकघर में पत्रों की छटाई होती है, फिर वितरण होता है। अब देखेंगे दीर्घ प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न पांच अंक का है। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है, अपने बड़े भाई की शादी में सम्मिलित होने के लिए अपने प्रधानाध्यापक जी को तीन दिन के अवकाश हेतु एक प्रार्थना पत्र लिखिए। तो एक आपको प्रार्थना पत्र लिखना है जिसमें आपको बताना है अपने बड़े भाई की शादी में आपको शामिल होना है और अपने प्रधानाध्यापक जी को तीन दिन की छुट्टी देने हेतु आपको रिक्वेस्ट करनी है, ठीक है। तो ये आप स्वयं करें, अगर आपको कोई डाउट हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है आपके इस मॉडल पेपर का थर्टी टू क्वेश्चन, निम्न में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। आदर्श विद्यालय, स्वच्छता का जीवन में महत्व, विद्यार्थी और अनुशासन, कंप्यूटर शिक्षा। तो आपको चार यहाँ दिए जाएंगे निबंध के जो शीर्षक हैं, आपको एक विषय पर निबंध लिखना है। तो यहाँ आप किसी भी विषय पर निबंध लिख सकते हैं। तो यह भी क्वेश्चन आप स्वयं करें, अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में या ईमेल पर हम हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपका कक्षा आठ के विषय हिंदी का मॉडल पेपर, जो कि बिल्कुल बेस्ड है आपके अर्धवार्षिक पेपर से रिलेट। तो आप इसे करिए, इससे आंकलन कीजिए अपना, अपनी अर्धवार्षिक परीक्षा की तैयारी का। तो इसी तरह हम आपकी क्लास से रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस देखते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।